हम सब stump cam presents ESPNcricinfo T20 time out Hindi में स्वागत है। भारत ने ज़िम्बाब्वे को इकहत्तर रनों से बड़ी शिकस्त दी है और इस शिकस्त पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व भारतीय क्रिकेटर RobinUthappa. रॉबिन, एक बड़ी सी स्माइल आपके चेहरे पर और शायद वैसे ही स्माइल रोहित शर्मा पर भी होगी, क्योंकि इस मैच तक आते आते जितने भी चेक बॉक्स थे वो सब टिक हो गए। केएल राहुल का फॉर्म, सूर्या कोहली की कंसिस्टेंसी, अश्विन का विकेट में लौटना, everything is check.
Definitely India की बॉलिंग बहुत ही अच्छी हो, हो रही है। इनफैक्ट टूर्नामेंट से पहले सबको डाउट्स थे, मुझ, मुझे बहुत ज़्यादा ज़्यादा डाउट्स थे। इनफैक्ट मैंने उन, इन, उनको सेमीफाइनल्स में सेलेक्ट नहीं किया था मेरे मेरे चॉइसेस में, क्योंकि मैंने सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉलिंग बॉलिंग साइड को चुना था semi-finals में। पर uh, india की फास्ट बॉलिंग जो यूनिट है, अर्शदीप, मोहम्मद शमी और Bhuvneshwar Kumar, they have turned up and how, and and that's one of the reasons India अभी semi-finals में है। उन uh, हमेशा मतलब थ्रू द टूर्नामेंट अगर बैटिंग में भी थोड़ा प्रेशर सिचुएशंस हुआ है हुए हैं, बॉलिंग ने बहुत अच्छा किया है इस इस, इस वर्ल्ड कप में, और इसीलिए हम लोग semi-finals में हैं, क्योंकि न्यू बॉल बॉलर्स हमेशा विकेट ले रहे हैं सिवाय एक मैच का। पिछले मैच में अगेंस्ट जिम्बा बांग्लादेश उन्होंने अर्ली विकेट्स नहीं लिए थे, पर उस उस मैच को छोड़ के हर मैच में उन्होंने पहले चा, चार पांच ओवर में विकेट ज़रूर लिए हैं।
ट्रू, और नई गेंद से तो खैर शानदार गेंदबाजी हो ही रही है, जैसा आपने कहा।
बहुत ज़्यादा।
डेथ ओवर में भी शमी की अच्छी गेंदबाजी, अर्शदीप की अच्छी, लेकिन क्या आज अश्विन का उस तरीके का फॉर्म में आना, वो लूप उनकी गेंदबाजी में देखा, ऑफ स्पिन देखा, तीन विकेट उन्होंने निकाला, सिर्फ बाईस रन दिए, ये एक पॉजिटिव।
हाँ बिल्कुल, बहुत बड़ा पॉजिटिव। इनफैक्ट सेमीफाइनल जाने से पहले विकेट्स में आना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और उनको उस इस हालांकि उन्होंने लोअर मिडिल ऑर्डर का विकेट्स निकाले, पर आ, उनको ज़रूर कॉन्फिडेंस मिलेगी इस बात से कि वापस वो विकेट्स में आए हैं। आ, एक क्वाइट कॉन्फिडेंस मिलता है उसमें आ, हमेशा जब विकेट्स है आ, आपके नाम के अगेंस्ट, तो वो ज़रूर सेमीफाइनल से पहले उनके लिए बहुत ही अच्छी बात।
बिल्कुल, और बिल्कुल समझ रहे हैं आप हम कि आप ये सोच रहे होंगे कि अब तक हमने सूर्या का नाम क्यों नहीं लिया। आएंगे आएंगे धीरे धीरे वहां पे आएंगे, लेकिन जब प्लेटफॉर्म सेट हुआ भारत के लिए, एक बार फिर केएल राहुल जबरदस्त रंग में नजर आए, कोहली भले ही उन्होंने अर्धशतक आज नहीं लगाया पर लय में नजर आ रहे थे। इन दोनों के ऊपर में क्या कहेंगे आप रॉबी, खास तौर से केएल राहुल, अब ऐसा लग रहा है बैक टू बैक फिफ्टी के बाद पुराने वाले लाजवाब कमाल राहुल दिखते गए।
हाँ बिल्कुल, उधर तक पहुंचे नहीं है, मतलब मुझे लगता है कि बिल्ड करें वहाँ तक, आ, वो फ्लो पूरी तरीके तरीके से नहीं दिख रहा है, पर लग रहा है कि वो वहाँ आस पास है वहाँ पे। और आ, क्योंकि वो न्यू बॉल कुछ हो रहा है, आ, इस इन कंडीशंस में कुछ हो रहा है, वो थोड़ा डिसिप्लिन रह रहा है पहले पहले दो तीन ओवर में, तो उसके बाद उनका बैट बैटिंग का मतलब एक्चुअल रंग दिख दिखने लगा है। और अच्छा है कि वो वापस फॉर्म में आए हैं। उनकी कोशिश ज़रूर ये रहेगी कि अच्छा स्टार्ट दिलाएं india को और लंबा खेलें, पचास के बाद आउट ना हो और मतलब लंबा खेलने को देखें, क्योंकि वो सिंगल हैंडली मैच जिता सकता है।
उन्होंने बहुत ही अच्छा पा, पारी खेला आज। और इम्पोर्टेंट रहेगा कि इंग्लैंड के अगेंस्ट भी खेले। विराट कोहली जो हम देखते आए हैं उनका टेम्पलेट जो है पहले स्टेडी खेलते हैं स्टेडी खेला उन्होंने पर जब एक्सेलरेट करने की कोशिश किया आज उन, वो आउट हो गए। तो दिक्कत कोई कुछ भी नहीं है। इनफैक्ट सब सब लय में लग रहे हैं सब रिदम में लग रहे हैं और लग रहा है कि सेमीफाइनल अच्छा मुकाबला होगा definitely against England specially Adelaide में। पर आज बात करनी होगी सूर्य कुमार यादव की।
बिल्कुल हम सूर्या की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपकी एक बात से मैं सहमत नहीं रहा रॉबी कि सब लय में दिख रहे हैं, बिल्कुल मैं मानता हूं। क्या रोहित शर्मा लय में है अब तक?
यार हमारे देश में ना प्रॉब्लम ये है कि कभी खुश ही नहीं होते। ऐसा लगता है कि हम लोग
ये सारे फैंस भी पूछ रहे हैं।
<laughs> यार क्या फ़र्क पड़ेगा अगर हम टूर्नामेंट जीतेंगे और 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 रोहित शर्मा फॉर्म में नहीं है? फ़र्क नहीं पड़ेगा।
उन्नीस सौ तिरासी हमने जीता था और सुनील गावस्कर फॉर्म में नहीं थे।
एग्जैक्टली माय पॉइंट तो एज लॉन्ग एज टीम अच्छी कर रही है सबको खेलना चाहिए सब सबको चांस मिलना चाहिए और रोहित शर्मा यार मैच विनर है प्रूवन मैच विनर है ठीक है? तो ऐसी बात नहीं है कि वो मैच विनर नहीं है फॉर्म में नहीं है ड्रॉप कर सकते हैं क्या पोजीशन चेंज करना है क्या कुछ नहीं करना है सब सेम ही सेम टू सेम रखना है। मैच जीत रहे हैं तो उसको जो टूटा नहीं है उसको फिक्स करने की कोशिश मत करो।
बिल्कुल सही, जो टूटा नहीं उसको फिक्स नहीं करना है। और रॉबी का इंतजार खत्म करते हैं, आपका भी इंतजार खत्म करते हैं और अब बात करते हैं हम सब स्टंप कैम तूफानी परफॉर्मर की। तो तूफानी परफॉर्मर बिल्कुल सही समझ रहे हैं आप, आज हैं सूर्य कुमार यादव। जो बात हम करेंगे सीधे विकेट से स्क्रीन तक, क्या तूफान लाया उन्होंने। 25 गेंद इकसठ नाबाद। एक वक्त ऐसा लग रहा था रॉबी कि शायद 150-60 हम लोग पहुंच जाएं, अच्छा स्कोर होगा, पर उन्होंने तो 180 को भी पार कर दिया।
हाँ बिल्कुल, ये सेगमेंट तो परफेक्ट है उनके लिए, तूफानी प्लेयर। एक्चुअली वो वैसे ही वैसे ही खेला, तूफान मचा दिया वहाँ पे ग्राउंड पे। एक्चुअली um, अगर आप आप उनका इनिंग्स को ध्यान से देखेंगे तो आपको दिख जाएगा कि अब प्रेशर को बहुत अच्छी तरीके से तरीके से वो मतलब अब्जॉर्ब करके खेला उन्होंने। um, वो वो जब बैटिंग पे जस्ट आए थे तो विराट कोहली जब आउट हुए तो तो, तो आए थे, उसके बाद तीन बॉल के बाद के एल राहुल आउट हुए, फिर एक आध ओवर के बाद या दो ओवर के बाद ऋषभ पंत भी आउट हो गए थे। तो उसके बाद जो पार्टनरशिप उन्होंने हार्दिक पांड्या के साथ बनाया वो बहुत महत्वपूर्ण था। और जो जैसे पेस किया अपना इनिंग्स बाउंड्रीज लगाते हुए ही, पर थोड़ा उन, उनके रिस्क के एपेटाइट के हिसाब से थोड़ा लो रिस्क खेल के फिर भी बाउंड्रीज चौका छक्का मारे थे। फिर लास्ट में जाके दो लास्ट दो ओवर वो उनको पता था, उसको उनका प्लान वही था कि यार लंबा खेलो, आखिरी तक खेलो, लास्ट दो ओवर में बना लेंगे रन, और उन्होंने बना दिया, बनाया भी। लास्ट चार बॉल में बीस रन बनाए उन्होंने।
आपने बोला कि रिस्क उन्होंने नहीं लिया, लेकिन वो जो शॉट था ऑफ स्टंप के ठीक बाहर, लो फुल टॉस, जो कई बल्लेबाज वो चौथे पांचवें स्टंप पर उनके लिए तो बड़ी मुश्किल हो जाती है, और उस गेंद को वो फाइन लेग के ऊपर से शॉट खेलना, स्क्वायर लेग के ऊपर से शॉट खेलना,
देखिए वो वो बॉल ऊपर मारता है जहाँ पे फ़ील्डर अंदर होता है। वो वो उन, उनका गेम प्लान बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, कॉम्प्लिकेटेड बिल्कुल भी नहीं है। फ़ील्डर अंदर है मैं उधर मारने वाला हूँ, फ़ील्डर इधर अंदर है मैं इधर ऊपर से मारने वाला हूँ।
आप गेंद कहीं डालो,
गेंद कहीं पे भी डालो मेरा मैं उधर मारने वाला हूँ, मैं मैं ऐसे करके इधर मारूंगा, मैं वैसे करके उधर मारूंगा, तो ऑटोमेटिकली बॉलर प्रेशर प्रेशर पे आ जाता है। आ, और वो प्रेशर जो ट्रांसफ़र करता है ना बॉलर के ऊपर, वो है उनका सबसे बड़ा मतलब स्किल।
बिल्कुल। तो खैर शो की टाइमिंग खत्म हो जाएगी, घंटे चले जाएंगे, पर सूर्या की जो बात है वो चलती रहेगी। इसलिए हम आपको अब बताते हैं जल्दी से कि ये एंगल जो है स्टंप एंगल आप कैसे देख सकते हैं। थम्स अप स्टंप कैम यहां पर है क्यूआर कोड, इसको आपको करना है स्कैन, और जैसे ही आप स्कैन करेंगे सारी डिटेल आपको मिल जाएगी कि कहां और कैसे लुत्फ उठा सकते हैं थम्स अप के इस नए नजरिए का cricket देखने का।
और ये वाले इनिंग्स बहुत ही मज़ा आएगा इस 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 नज़रिए से देखने का।
बिल्कुल रॉबी, सही कहा आपने। और अब आगे जाने की बात करें, भारत का जो अगला मुकाबला सेमीफाइनल में इंग्लैंड के खिलाफ एडिलेड में है, क्या लगता है वहां पर कोई चेंज या सेम टीम आप देख रहे हैं? भले ही ऋषभ पंत आज चले नहीं, क्या इस, इस स्टिक करना होगा कुछ और मौका ऋषभ पंत को?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, अभी चेंज कर चुके हैं तो स्टिक करना पड़ेगा और स्टिक करना ही होगा, क्योंकि वो जो शॉट मारे सही शॉट था, एक आध थोड़ा दूर मार, मारता तो वो मतलब चौका या चौका हो जाता। और क्या उन्होंने टाइम समय लिया इनिशियली थोड़ा सेटल होने में, वो भी किया उस, उन्होंने, तो मतलब अप्रोच सही था, आउट हुए, अच्छा कैच था, बहुत ही बेहतरीन कैच था जो जिसमें वो आउट हुए, तो वो कोई मुझे कोई चिंता की बात नहीं लगती इस इससे। और मुझे ज़रूर लगता है कि ऋषभ पंत अगला मैच खेलना चाहिए, क्योंकि उनके पास उनका बेस्ट बॉलर जो है आदिल रशीद है, जो जिन्होंने पिछले मैच में मैन ऑफ द मैच भी लिए थे, तो मुझे लगता है तो उनको काउंटर करना ऋषभ पंत से अच्छा मिडिल ऑर्डर में कोई नहीं होगा।
जिस तरीके से भारत ने फिनिश किया है, क्या एक दबाव इंग्लैंड पे रहेगा? क्योंकि अगर आप पॉइंट्स टेबल पर आप नजर डालें तो सबसे ऊपर टीम इंडिया आठ अंक के साथ, नेट रन रेट भी उनकी ज्यादा, पाकिस्तान दूसरे नंबर पर और फिर अफ्रीका, नीदरलैंड चौथे स्थान पर है। पर जिस अंदाज में भारत हरा के पहुंच रहा है रॉबी, क्या इंग्लैंड पर थोड़ा सा दबाव?
नहीं, मुझे लगता है दोनों इक्वल रहेंगे इस इस अगले मुकाबले में, क्योंकि दोनों टीम्स ऑन पेपर बहुत ही बढ़िया टीम्स हैं। On paper head to head बहुत ही बढ़िया टीम है, तो इनके अं, मतलब डिफरेंसेस अंतर बहुत कम है, तो मुझे नहीं लगता कि एक को एडवांटेज रहेगा या नहीं। बहुत ही बढ़िया मैच होने वाला है।
तो बहुत बढ़िया मैच होने वाला है, इंतजार रहेगा उस मैच का। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया रॉबी हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत के लिए। हम सब stump cam presents ESPN cricket four T twenty time out Hindi में इतना ही।